यस।
तो उम्मीद करते हैं कि इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसे आप सब DD Sports पर एंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूं प्रीति दहिया, मेरे साथ है मनिंदर सिंह। और कल के दिन का जो खेल था वो पूरी तरह से इंडिया ने डोमिनेट किया। पहले तो वेस्ट इंडीज के बैट्समैन को 150 ऑल आउट कर दिया, तो वहीं पर खत्म हो गई वेस्ट इंडीज की फर्स्ट इनिंग्स। और जब अब जब ट्रेल कर रही है टीम इंडिया तो बहुत बड़ा टारगेट नहीं है उनके सामने, 80 रन बना लिए थे at the end of the day और उसमें भी कोई विकेट नहीं गंवाया है। लीड ली है यंगस्टर यशस्वी जायसवाल ने, जिन्होंने 40 रन बनाए हैं और उनके अलावा रोहित शर्मा कैप्टन तो मैदान पर मौजूद हैं ही। तो मनी पाजी, ये तो साफ है कि मतलब टीम इंडिया के लिए ट्रबल तो बिल्कुल भी नहीं है। मैं ये जानना चाहती हूँ ये खेल कितने दिन चल रहा है? पांच दिन का टेस्ट मैच तो ये नहीं है।
नहीं, लेकिन देखिए कोई जल्दी नहीं करेंगे इंडियन टीम वाले बैट्समैन अगर आप देखें, क्योंकि टेस्ट मैच क्रिकेट खेल रहे हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट है, सीजन की शुरुआत है, सो चाहेंगे कि एक लंबी इनिंग्स खेलें। हालांकि मैं कल सोच रहा था कि यहाँ पर 500-600 रन बनने बड़े मुश्किल होंगे, लेकिन जिस तरह का बॉलिंग लाइनअप है, जिस तरह का एटीट्यूड देखा वेस्ट इंडीज़ के बॉलर्स का और उनकी फील्डिंग जिस तरह से देख रहे थे, मुझे मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर इंडियन टीम कहीं 500 का आंकड़ा पार कर ले और फिर दूसरी इनिंग्स में जल्दी आउट करके इस मैच को जीत ले। सो कोई जल्दी आपको इंडियन बैट्समैन की तरफ से देखने को नहीं मिलेगा।
इनफैक्ट आज का पूरा दिन है तसल्ली से, चाहे जितनी मर्जी आप सेंचुरी बनाएं, जो मर्जी प्लेयर आके यहाँ पर मैदान में टिके, क्योंकि कंडीशंस आपको कैसी लग रही हैं, बैट्समैन फ्रेंडली कंडीशंस हैं। और आपने आंकड़े की बात की तो डेफिनेटली रोहित शर्मा ये चाहेंगे कि दोबारा बैटिंग ना करनी पड़े।
बिल्कुल, कोशिश यही होगी इंडियन टीम की कि ऐसा स्कोर बना दे कि वेस्ट इंडीज़ को दूसरी इनिंग्स में भी जल्दी से आउट करके निपटा दे और इनिंग्स से इस मैच को जीत जाए, जो कि अच्छी शुरुआत होगी जब आप शुरुआत करते हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए फाइनल में पहुंचने के लिए।
जी।
सो ऐसी शुरुआत की उम्मीद तो करेंगे रोहित शर्मा, लेकिन बड़ा डिसअपॉइंट किया है वेस्ट इंडीज़ की टीम ने, क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा था टेस्ट मैच क्रिकेट है, वेस्ट इंडीज़ की टीम अभी हाल ही में आप you know world cup के लिए क्वालिफाई नहीं की, अड़तालीस साल के बाद पहली बार होने वाला, तो मुझे उम्मीद लग रही थी कि कहीं ना कहीं एक टीस होगी, अच्छा परफॉर्म करेंगे, थोड़ा सा फाइट करेंगे, लेकिन कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिला।
जी। चलिए, ये तो होम टीम की प्रॉब्लम्स है। वेस्ट इंडीज को अपने आप को उभारना होगा इस स्थिति से, अगर थोड़ी बहुत भी फाइट देनी है स्ट्रॉन्ग इंडियन बैटिंग लाइनअप को। पूरा एक्शन आप लगातार DD Sports पर हमारे साथ एंजॉय करते रहिए।